हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 8 Maths का चैप्टर नंबर 15 जिसका नाम है Area. हम लोगों ने इसका Practice Set 15.5 का क्वेश्चन नंबर 1 ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। आज हम करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर 2। अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको 8th standard के मैथमेटिक्स के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। सारे, हर एक प्रैक्टिस सेट का हर एक क्वेश्चन ये प्लेलिस्ट में सॉल्व किया गया है, ठीक है। आप ढूंढिए, लाइन वाइज मैंने लेक्चर अपलोड किए हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लेक्चर्स के नाम दिए हैं, चैप्टर्स के नाम दिए हैं, आपको इजीली मिल जाना चाहिए। नहीं मिल रहा तो कमेंट्स में मुझे पूछिए कि ये पर्टिकुलर प्रैक्टिस सेट आपको नहीं मिल रहा तो मैं आपको बता दूंगा। चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 से। इसमें हम क्या करें, we are finding the areas of given plots. यहाँ पे plots कुछ वियर्ड शेप्स के हैं, ठीक है। आपको ये पूरे शेप का एक साथ Area निकालने बोला एक formula यूज करके, तो आप नहीं निकाल सकते, लेकिन आप ये शेप को कुछ टुकड़ों में बांट सकते हैं। जैसे इन्होंने ऑलरेडी देखो आपको फ्री में बांट के दिया है, एक लाइन इधर डाल दिया, एक लाइन इधर डाल दिया plot में, तो ये एक ट्रायंगल बन गया, ये एक दूसरा ट्रायंगल बन गया और एक तीसरा ट्रायंगल बन गया। तीन ट्रायंगल है, ये तीनों ट्रायंगल के एरियाज आप कैलकुलेट करेंगे और ऐड करेंगे तो आपको ये पूरे plot A B C D E का Area मिल जाएगा, ठीक है। ये है पूरा plot ना, ये जो अंदर Area है, ठीक है। चलो देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन में एक एरर है कि ये जो छोटा ट्रायंगल है ना उसमें 16 यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन ये सी डी 16 नहीं है, ये 16 जो है ये एफ डी है। ये वाला लेंथ जो है ना एफ से लेके डी तक का, ये 16 है, ठीक है। गलती से इन्होंने यहाँ पे लिख दिया, ये यहाँ पे लिखना चाहिए था 16। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो मैंने आपको दिख रहा है तीन ट्रायंगल बताए हैं यहाँ पे, देखो बी ए ई एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल नंबर 1, करेक्ट। फिर और दो ट्रायंगल है वो देखते हैं। पहले बी ए ई में फाइंड करना है मुझे, तो अगर ये 90 डिग्री है तो मुझे पता है कि इसको मैं Base ले सकता हूं तो ये height बन जाएगा, या फिर मैं इसको Base लेता हूं तो ये height बन जाएगा, ठीक है। ये 30 यूज करके Area फाइंड करने जाऊंगा तो डिफिकल्ट होगा। तो मैं क्या करूंगा, ये अगर 90 है तो ये 30 हाइपोटेन्यूज है ना, सिर्फ ट्रायंगल बी ए ई देखो, सिर्फ ट्रायंगल बी ए ई, ओके। ये अगर 90 है तो ये हाइपोटेन्यूज हो गया, तो मैं ये बी ए ई में पाइथागोरस लगा सकता हूँ। पाइथागोरस लगा के मैं ए ई का वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ, correct. 30 square is equal to 24 square plus A square कर सकता हूं ना, बिकॉज पाइथागोरस है। तो B A E, area of triangle B A E निकालने के लिए पहले मैं ये ए ई का वैल्यू निकालूंगा, फिर ए ई मिल गया तो half into base into height, base और height ये दोनों में से किसी को भी आप ले सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे बी ए ई का Area, देखो जरा। तो यहाँ पे मैं बोलूंगा in right angle triangle B A E, सिर्फ ये वाला ट्रायंगल देखो, ठीक है, और कुछ मत देखो। उसमें 90 के सामने जो है वो हाइपोटेन्यूज है, मतलब कौन है, बी से लेके ई तक, B square is equal to A B square plus A square. ये जो ट्रायंगल है बी ए ई, इसमें तीन साइड्स है, ठीक है, ए बी, ए ई और बी ई। ये बी ई जो है वो हाइपोटेन्यूज है क्योंकि 90 के सामने है। ये सब देखो मत, इग्नोर कर दो, सिर्फ ये वाला ट्रायंगल देखो।
तो मैंने B square equal to A B square plus A square लिखा और रीजन लिखा पाइथागोरस थ्योरम, फिर वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया। बी कितना है भाई, बी है 30, तो 30 स्क्वायर। ए बी कितना है, ए बी है 24, तो 24 स्क्वायर। ए मुझे नहीं पता तो मैंने ए ऐसे ही रख दिया। 30 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर होता है 9, 0 दो बार आएगा 900, 24 का स्क्वायर होता है 576, ए स्क्वायर ऐसे ही आएगा। अब मुझे अगर ए स्क्वायर का वैल्यू चाहिए तो ए स्क्वायर को मुझे यहाँ पे अकेला रखना पड़ेगा। तो अगर मैं ए स्क्वायर को यहाँ पे अकेला रख दूं, ठीक है, तो ये 576 को वहां भेजना पड़ेगा। 576 फ्री में तो जाएगा नहीं, 576 यहाँ पे प्लस साइन है, देखो कोई साइन नहीं मतलब प्लस, तो उधर जाके वो क्या बन जाएगा, माइनस। ठीक है, ये ए स्क्वायर इधर का इधर रहेगा, तो उसको मैं प्लस ए स्क्वायर लिखूं या सिर्फ ए स्क्वायर लिखूं, यहाँ पे प्लस ए स्क्वायर है ना, वो ए स्क्वायर ही रह जाएगा। 900 में से 576 माइनस करेंगे तो आपको आएगा 324। ये आ गया ए स्क्वायर का वैल्यू। तो मैं ए स्क्वायर को लेफ्ट साइड लिख रहा हूँ, 324 को राइट साइड लिख रहा हूँ। अगर मुझे ए का वैल्यू चाहिए तो मुझे दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायर रूट लेना मतलब दोनों तरफ छतरी ऐसे डाल देना। जैसे यहाँ पे छतरी आएगा, ये स्क्वायर के साथ ये स्क्वायर रूट कट हो जाएगा, बचेगा सिर्फ ए ई और यहाँ पे बचेगा स्क्वायर रूट ऑफ 324। ओके, तो यहाँ पे देखो ए ई और यहाँ पे बचेगा स्क्वायर रूट ऑफ 324। स्क्वायर रूट ऑफ 324 आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको आ जाएगा 18। कैसे आता है स्क्वायर रूट ऑफ 324 18? किसी को डाउट है उसमें तो चलो मैं आपको साइड में सॉल्व करके बताता हूं कि ये इसका वैल्यू 18 कैसे आता है। देखो यहाँ पे 324 को फैक्टराइज करते हैं तो पहले तो देखो लास्ट में 4 है तो ये 2 के टेबल में जाएगा, तो मुझे मिलेगा टू वन ज़ार टू, वन रिमाइंडर बचेगा twelve, two six jar twelve, two to jar four. फिर वापस वन सिक्सटी टू भी 2 में जाएगा तो टू एट जार सिक्सटीन, टू वन जार टू। अब जो 81 आया ये तो ऑड नंबर है तो ये 2 में नहीं जाएगा। 2 के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर कौन सा है, 3। 3 में जाएगा ना 81, क्योंकि एट प्लस वन नाइन होता है, 9 3 में जाता है तो 81 भी 3 में जाना चाहिए। तो मुझे मिलेगा 3, थ्री टू ज़ार सिक्स आता है, एट माइनस सिक्स हो जाएगा टू, ट्वेंटी वन कब आता है 3 में, थ्री सेवन ज़ार। फिर 27 भी देखो 3 में जाएगा, मुझे मिलेगा थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, नाइन भी जो है वो 3 में जाएगा, थ्री थ्री ज़ार नाइन, और जो 3 बचा वो भी 3 में जाएगा तो मुझे मिलेगा थ्री वन ज़ार थ्री। तो जब मैं 324 का स्क्वायर रूट निकालूंगा तो क्या मिलेगा, 324 के जगह पे देखो ऐसे था ना, ये ऐसे था 324, तो ये 324 के जगह पे मैं लिखूंगा two into two into three into three into three into three, क्योंकि मैंने उसके फैक्टर्स निकाल लिए two into two into three into three into three into three. अब किसी को भी अगर छतरी से बाहर आना है स्क्वायर रूट में तो उसको 2 की जोड़ी बनानी पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पे ये 2 की जोड़ी, दो लोगों की जोड़ी सेम होने चाहिए, दोनों सेम है, देखो 2 2 तो 2 बाहर आ गया, ये दोनों 3 सेम है तो उसमें से एक 3 बाहर आ गया, ये दोनों 3 सेम है तो वो लोग बाहर आ गए। अभी अंदर कोई बचा नहीं, सारी जोड़ियां एक होके बाहर आ गई, तो अंदर कोई बचा ही नहीं। Two into three six, six into three eighteen, तो ऐसे मिला मुझे 324 का स्क्वायर रूट 18। पहले मैंने उसको फैक्टराइज किया, वो सारे फैक्टर्स अंदर लिखे, जोड़ी बनाई, जोड़ी बना के उसको बाहर लाया, मल्टीप्लाई किया और निकाला उसका वैल्यू 18। ठीक है, अगर आपको नहीं पहले समझा था तो ये कहीं पे कॉपी कर लो रफ में, आपको बाद में कोई भी नंबर का स्क्वायर रूट निकालने में ये मेथड काम आएगा। कर लिया कॉपी? तो ऐसे करके taking square root on both sides किया तो मुझे ए का वैल्यू मिला रूट ऑफ 324 और रूट ऑफ 324 मैंने आपको कैलकुलेट करके बताया आता है 18। ठीक है, तो ये मुझे मिल गया 18 मीटर्स। अब जैसे ही मुझे ये 18 मिला, ये बी ए ई ट्रायंगल का Area मैं बहुत ही इजीली निकाल सकता हूँ, क्योंकि उसमें एक को मैं ले लूंगा Base, दूसरे को ले लूंगा height, बिकॉज दोनों के बीच का एंगल क्या है 90 डिग्री। right angled triangle में बहुत ईजी होता है ना Base और height, एक साइड को आप Base ले लो, दूसरे साइड को आप height ले सकते हो, हाइपोटेन्यूज नहीं लेने का। ठीक है, जो दो साइड के बीच में राइट एंगल है उसके बीच में जहां पे वही Base और height होते हैं for a right angle triangle. तो यहाँ पे आ जाएगा हाफ इंटू ए बी, ये वाला ले लिया मैंने Base, तो height क्या हो जाएगा ए ई। ठीक है, इंटरचेंज किया तो भी right angled triangle में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, Base आप ले सकते हो ए ई और height को ले सकते हो ए बी, तो भी फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, बिकॉज right angled triangle में ये Base तो ये height, और अगर ये Base तो ये height. ठीक है, तो ए बी का वैल्यू है 24, ए का वैल्यू इतना मेहनत करके 18 अब भी निकाला। अब हाफ इंटू 24 इंटू 18 है, आप कट कर सकते हो, देखो 2 के टेबल में 18 जाता है, 2 9 जा, देखो मैंने नेक्स्ट स्टेप में करके बताया, तो बचा क्या इक्वल टू, ये तो 1 बन गया, 24 इंटू 9, 24 इंटू 9 आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आएगा 216। ठीक है, मल्टीप्लिकेशन आप रफ वर्क में कर सकते हैं। तो ऐसे करके आपने बी ए ई का Area निकाल लिया। ओके, अभी आप यहाँ पे देखो, इसका Area तो आपको मिल गया। अब ये वाला जो ट्रायंगल है ना, इसमें ये 90 दिया नहीं है, अज्यूम मत करोगे 90 दिया नहीं है, लेकिन इसमें तीन साइड्स दिए, 30, ये वाली साइड दी है 26 और ये वाली साइड दी है 28। तो आपको पता है कि आप Semiperimeter का formula यूज करके इसका Area इजीली निकाल सकते हो। तो हम लोग एक काम करते हैं, जो इजी वाला ट्रायंगल, देखो यहाँ पे ये वाले ट्रायंगल में ये 90 दिया है ना, ये 90 दिया है, ये 28 है और ये उसको परपेंडिकुलर है ना, देखो यहाँ पे परपेंडिकुलर, ऑपोजिट वर्टेक्स से परपेंडिकुलर height होता है ना। तो अगर मैं ये Base ले लूँ तो मुझे पता है ये डी एफ height होगा, तो मुझे Base भी पता है और height भी पता है, तो इजीली मिल जाएगा। इसलिए पहले ये वाला कैलकुलेट किया, फिर ये वाला करते हैं। दो इजी चीजें एकदम साथ, ये भी इजी है लेकिन पहले इजी वाला कैलकुलेट कर लेते हैं ना, कहीं पे सिली मिस्टेक हुए हैं तो ये दोनों ट्रायंगल का Area निकालने का आपको काफी अच्छा मार्क्स टीचर दे सकती है। ठीक है, तो हम लोग पहले बी ए ई का निकाल लिए Area, अब हम निकालेंगे डी सी ई का Area. इसमें देखो Base है ये 28 और height क्या है ये 16। तो कैसे आएगा, तो यहाँ पे मैंने ये वाला ट्रायंगल अलग से बना के बता दिया, आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरा पेज क्या नीचे जाता है तो ऊपर का फिगर ये वाला दिखता नहीं है, बार बार स्क्रॉल करके दिखाऊंगा तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। तो ये जो डी सी ई ट्रायंगल है ये मैंने यहाँ पे नीचे बना दिया, डी सी ई दिख रहा है, इसमें आपको दिख रहा है हाफ इंटू, ये मैं Base ले लेता हूँ सी ई और height ले लेता हूँ सी पे परपेंडिकुलर कौन है ऑपोजिट वर्टेक्स है, ये वाला लाइन एफ डी, ठीक है। ये अपना पॉइंट कौन सा है भाई, ये है एफ। तो सी का वैल्यू दिया है आपको 28 और एफ डी का वैल्यू दिया है 16। फिर कट करो, देखो ये 2 के टेबल में जाता है दोनों, तो मैंने 16 को किया टू वन ज़ार और ये हो गया टू एट ज़ार, ये वन अपॉन वन हो गया वन, वन इंटू ट्वेंटी एट आ गया ट्वेंटी एट और यहाँ पे बचा एट। ट्वेंटी एट को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आता है 224, ठीक है। तो आपने क्या क्या कर लिया, आपने ये वाले ट्रायंगल का Area निकाल लिया और ये वाले ट्रायंगल का Area निकाल लिया, बचा सिर्फ ये वाला ट्रायंगल, ठीक है। तो ये दो तो आपने एकदम इजीली कर लिया, पहले वाले का आया 216 और दूसरे वाले का आया 224। यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या पता है, ये ट्रायंगल इतना बड़ा दिखता है लेकिन उसका Area आया सिर्फ आपको 216। ये ट्रायंगल इतना छोटा दिखता है लेकिन उसका Area आया 224। तो ये क्वेश्चन में ना थोड़ा फिगर अच्छे से नहीं बनाया है इन लोगों ने टेक्स्ट बुक में, नहीं तो फिगर भी अच्छे से बनाना चाहिए ना। ये Area दिख रहा है क्लियरली कि बड़ा आना चाहिए, लेकिन नंबर्स ऐसे दिए हैं कि अब देख लो ना, ये 28 है लेंथ, ये 28 ये 24 से छोटा नहीं दिख रहा क्या, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, फिगर यही दिया है उन्होंने, फिगर ठीक से नहीं बनाया। ये ट्रायंगल थोड़ा छोटा बनना चाहिए था, ये ट्रायंगल थोड़ा बड़ा बनना चाहिए था। तो हमने ये फर्स्ट और ये सेकंड दो ट्रायंगल का निकाल लिया। अब इसका निकालते हैं, इसमें हम यूज करेंगे Semiperimeter का formula. तो बहुत ही सिंपल है, तीन साइड है देखो 26, 30, 28। तो मैं क्या बोलता हूँ, एक को ले लो 26, A B C, Semiperimeter में आपको पहले ए बी सी लेना पड़ता है, फिर एस का वैल्यू निकाल के आप formula करते हो ना, तो कैसे आएगा देखो, ऐसा आएगा। ये सब देख के टेंशन मत लो, पहले आप स्टेप वाइज जाओ। ट्रायंगल बी सी में मैंने स्मॉल ए को ले लिया 26, स्मॉल बी को लिया 28 और स्मॉल सी को लिया 30। ए बी सी होता है ना, देखो यहाँ पे 1 2 3, 26, 30, 28, 26, 30, 28, कौन से ऑर्डर में लेते हो कोई फर्क नहीं पड़ता। Semiperimeter एस का formula क्या है, तीनों A plus B plus C को ऐड करो, डिवाइड बाय 2 करो। सेमी ना, जो भी perimeter होता है उसका आधा, perimeter क्या होता है तीनों साइड को ऐड करने का, अगर Semiperimeter निकालना है तो उसको 2 से डिवाइड करने का। मैंने 26, 28 और 30 सब्स्टिट्यूट किया, डिवाइड बाय 2 किया तो आया 84/2। 84/2 को कट करके देखो टू वन ज़ार टू और ये हो जाएगा टू फोर ज़ार एट और टू टू ज़ार फोर, फोर्टी टू अपॉन वन क्या होता है 42। तो एस का वैल्यू आपको मिल गया 42। Area of triangle B C का formula क्या है, square root of S into S minus A into S minus B into S minus C. सब जगह वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, एस के जगह पे हर जगह आएगा 42 और ए के जगह पे 26, बी के जगह पे 28 और सी के जगह पे 30।
42 तो ऐसे ही रहेगा, 42 माइनस 26 आ जाएगा 16, 42 माइनस 28 आ जाएगा 14, 42 माइनस 30 आ जाएगा 12। इसका मतलब क्या होता है, सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो 42 इंटू 16 इंटू 14 इंटू 12। अब मुझे अगर इनको छतरी के बाहर निकालना है तो मुझे इनको फैक्टराइज करना पड़ेगा। तो मैंने 42 को यहाँ पे फैक्टराइज किया, मुझे आ गया 2 इंटू 3 इंटू 7, 16 को फैक्टराइज किया, वैसे ही 14 को किया और 12 को किया, ठीक है। फिर 42 के जगह पे लिखा 2 इंटू 3 इंटू 7, 16 के जगह पे लिखा 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, 14 के जगह पे लिखा 2 इंटू 7 और 12 के जगह पे लिखा 2 इंटू 2 इंटू 3। दिख रहा है? तो सारे नंबर्स को फैक्टराइज करके यहाँ पे लिख लिया। अब हम जोड़ी बनाएंगे, आप देख लो आपको जोड़ी कैसे मिलेगी। ये वाला एक 2 और ये वाला एक 2, दोनों मिलके साथ में बाहर आएंगे तो एक 2 आएगा। फिर ये वाला एक 2 और ये वाला एक 2, इन दोनों को साथ में मिलाएंगे तो ये वाला 2 बाहर आएगा। फिर ये वाला एक 2 और ये वाला एक 2, दोनों मिलके साथ में फिर तीसरा 2 बाहर आएगा। और फिर मैं ये वाला एक 2 और ये वाला 2, दोनों 2 बाहर आएंगे तो एक 2 बन जाएगा। तो मुझे टोटल 4 2 बाहर मिले। अब 7 देख लो, ये दो 7 मिला के बाहर आएंगे तो एक 7 बन जाएगा। फिर 3 देख लो, ये एक 3 और ये एक 3, दोनों मिलके एक 3 बाहर आ जाएगा। सब देखो टिक हो गए, सब बाहर आ गए। ये आप ऐसे मार्किंग मत करना, लेकिन मार्किंग करेंगे ना पेंसिल से तो आपको समझ में आता है कि कोई रह नहीं गया अंदर। देखो हर एक नंबर मार्क हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई करके क्या आएगा, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ज़ार forty eight, forty eight into seven आ जाएगा थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स। देख लो यहाँ पे forty eight into seven, eight seven ज़ार fifty six, seven four ज़ार ट्वेंटी एट प्लस फाइव हो जाएगा थर्टी थ्री, तो आपको मिलेगा थ्री थर्टी सिक्स। क्या था, Area था, तो हम लोग इसका यूनिट लिख लेंगे, area of triangle B C is three thirty six square metres, क्योंकि सब कुछ मीटर्स में। तो आपको तीनों ट्रायंगल का Area मिल गया, इसका, इसका और इसका। तो पूरे plot का Area क्या होगा, तीनों Area को ऐड कर देंगे। तो एक Area था आपका कितना था 216, फिर दूसरा Area आपका था 336 और फिर एक और Area था ना 224 डीसी वाला। तो मैंने लिखा area of plot A B C D is, ये तीनों ट्रायंगल का Area का सम, वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया और तीनों को ऐड किया तो मुझे मिला 776। ये भी एक Area है तो उसका यूनिट भी आएगा स्क्वायर मीटर्स। तो फाइनल आंसर लिखेंगे, the area of the given plot is 776 square metres. खत्म। ये बीच में जो लाइन डालता हूं ना मैं ऐसे इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि एक स्टेप यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। कंफ्यूज मत हो, अगर नहीं डालना है, टीचर आपको बोल रही है ऐसा नहीं कर सकते तो मत डालना, लेकिन फर्क नहीं पड़ना चाहिए। पूरा लाइन ऐसे मत डाल देना, नहीं तो ऐसा लगता है क्वेश्चन खत्म हो गया। बीच में एक लाइन डाला ताकि समझे कि भाई ये पार्ट खत्म हो गया। ओके, तो पूरा सोल्यूशन एक बार देखते हैं। तो आपके पास ये वाला plot था, इसमें आपने पहले ये वाले ट्रायंगल का Area निकालना था। उसमें आपको अगर ट्रायंगल का Area निकालना है तो ए का वैल्यू चाहिए, ए का वैल्यू चाहिए तो आपने पाइथागोरस लगाया, आपने क्या मैंने लगाया और ए का वैल्यू निकाल लिया। जैसे ही ए का वैल्यू मिला 18, आपने 18 और 24 यूज करके ये वाले ट्रायंगल का Area यहाँ पे निकाल लिया, half into base into height करके 216।
ओके, फिर मैंने बोला ये वाला ट्रायंगल बाद में करते हैं, पहले छोटू ट्रायंगल दिख रहा है वो करते हैं। उसमें भी यहाँ पे Base और height ऑलरेडी दिया हुआ है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया और कैलकुलेट करके आया 224। फिर बचा है लाल वाला ट्रायंगल, उसमें हमने Semiperimeter का formula लगाया और उसको सॉल्व कर लिया बहुत ही अच्छी तरीके से और आंसर आया 336। फिर तीनों एरियाज को ऐड किया, किसको किसको, 216, 224 और 336, 216, 224 और 336, तीनों ट्रायंगल को ऐड कर दिया तो plot का Area मिलेगा। ऐड करके आया 776, तो area of the given plot is 776 square metre. यहाँ पे सबसे ज्यादा मिस्टेक होने का चांस है, इसलिए ये जो मैंने रफ वर्क किया है वो भी अच्छे से देखो, कॉपी करो। ये स्क्वायर रूट कैसे निकाला वो देखो, मैंने आपको 324 में भी बताया कैसे किया, ठीक है। तो कॉपी कर लो फटाफट से ये पूरा, स्क्रॉल करके बता रहा हूँ। First step, second step, third step, ये पीछे हमने Semiperimeter निकाला, ये फोर्थ स्टेप, फिर फिफ्थ स्टेप में हम लोगों ने ये सब कुछ ऐड कर दिया और फाइनल आंसर निकाल दिया। फटाफट से कॉपी कर लो नोटबुक में, कर लिया कॉपी। ये सेकंड पेज है और ये उसका फर्स्ट पेज है। तो यहाँ पे हमारा 15.5 का सेकंड भी खत्म होता है और 15.5 में सिर्फ दो ही क्वेश्चन थे। Lecture 1 में मैंने आपको फर्स्ट वाला कराया, Lecture 2 में मैंने आपको सेकंड वाला करा दिया, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। इसी के साथ हमारा Practice Set 15.5 खत्म हो गया। मैंने 8th स्टैंडर्ड का पूरा मैथमेटिक्स मिसेलेनियस प्रॉब्लम्स भी सारे के सारे अपलोड कर दिए। मैंने आपको बताया कहाँ ढूंढना है। चैनल को सब्सक्राइब करो और वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में आपको 8th स्टैंडर्ड की मैथ्स की प्लेलिस्ट मिलेगी जिसमें आपको लाइन वाइज हर एक प्रैक्टिस सेट का वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर लेक्चर पसंद आया तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में बताइए ताकि उनको भी 8th स्टैंडर्ड का मैथ्स बहुत ज़्यादा ईजी लगे। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। इतने डिटेल में आपको मैथ्स कोई नहीं सिखाने वाला, ठीक है। हम लोग हर एक क्वेश्चन पॉसिबल है, अगर उसके 2-3 मेथड्स है तो हम 2-3 मेथड्स करेंगे, बहुत ही ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे ताकि हर एक बच्चे का डाउट क्लियर हो। चलो खत्म करते हैं। Thank you so much for watching this video.